कि हमसे 70 साल का हिसाब मांगने वालों जो सरकार अपना चलाया हुए 2000 का नोट 7 साल नहीं चला सकी वो हमसे 70 साल का हिसाब मांगती है तेश के पुर्धान मंत्री जीने कभी नट उटने वाली चुप्पी ओधली है कि इन उजड़ते हुए मकानों और बेघर होते हुए घरों को देख करके आपको नील कैसे आती है आप सो कैसे पाते है जो सरकार अपना चलाया हुए 2000 का नोट 7 साल नहीं चला सकी वो हमसे 70 साल का हिसाब मांगती है 14,417 शब्दों का बजट भाषन और उस बजट में अपने लिए राहत तलाश्ती मिडिल क्लास की हैरत ज़दा आखें अपने शीश महलों में बैठे हुए सरकार के सांसत और मंत्री कह रहे हैं कि महंगाई कम हो रही है धिरी इम्रान प्रता बड़ी रन्यवाद सभापती महोदे आपने मुझे आम बजट पर गोलने का मौखा दिया सर माई टाइम नी पौद माई टाइम नी इम्रान प्रता बड़ी कहा गया है थोड़ा सा इसकी जांच प्रवग यह आपसी मावला है यह खतम होने वाला नहीं है मेर से इसकी जड़ें बहुत गहरी गई हुई है मैं रोज देखता हूँ यह जड़ें गहरी होती ही जाती है इम्रान प्रता बड़ी धन्यवाद सभापती महोदे 83 मिनत 71 बार थपथपाई गई मेज 14,417 शब्दों का बज़ट भाशन और उस बज़ट में अपने लिए राहत तलाशती मिडल क्लास की हैरत जड़ा आखें सभापती महोदे मेरे हाथों में जो दख्ता बेज है दख्ता लिये देश के किसानों गरीबों मज़़ूरों की उमीदों का इस्मारक है ऐसा लग राज जैसे बित्त मंत्री महोदे ने बज़ट नहीं तयार किया है बलकि प्रधान मंत्री जी की मन की बात का संकलन तयार किया है तूटा हुआ लश्कर का भरम देख रहे है तूटा हुआ लश्कर का भरम देख रहे है और जिल्ले इलाही के करम देख रहे है ताकत का नशा अकल पे हावी है तुम्हारी तुम देख न पाओगे जो हम देख रहे हैं वित्तमंत्री महोदिया ने इस बजट में महंगाई पर सिर्फ 10 शब्द बोला है जिस देश में टमाटर 100 रुपए किलो बिक रहा हो सभापती महोदे मेरा टाइम पॉस करें और बार बार इंट्रेप्ट करने को या तो मना करें आप बोले कृपय बोले सभापती महोदे वित्तमंत्री महोदिया ने इस बजट में महंगाई पर सिर्फ 10 शब्द बोले हैं जिस देश में टमाटर 100 रुपए किलो बिक रहा हो उस देश की वित्तमंत्री के पास बजट में महंगाई पर बोलने के लिए सिर्फ 10 शब्द है डीजल, पेट्रोल, आटा, चावल, डाल, सबजी की महगाई का तो कोई जिक्र ही नहीं सावन चल रहा है तो प्याज और लहसुन का दाम पूछना तो शायद पाप होगा मैंने तो ये भी सुना है कि वित्तमंत्री जी जो चीज खुद नहीं खाती है उसके दाम से उनका कोई लेना देना नहीं होता लेकिन इस बार बजट पेश करने के लिए पारलियामेंट आने से पहले वित्तमंत्री जीने दही और चीनी खाई थी अब तो उनसे ये पूछा जाही सकता है कि उन्हें दही दूध और चीनी का रेट तो इन दुनों पता ही होगा क्या उसे सस्ता करवाएंगी या नहीं सस्ता करवाएंगी अगर पता है तो कृपिया सस्ता करवाई है क्योंकि इसी चीनी में अमेठी में एक मंत्री महोद्या का राजनैतिक केरियर कड़वा कर दिया सवापती महोद्या अपने शीश महलों में बैठे हुए सरकार के सांसद और मंत्री कह रहे हैं कि महंगाई कम हो रही है संसद की कैंटीन से बाहर निकल करके एक चाय का कब खरी दिये तब समझ में आएगा कि महंगाई कम हो रही है या बढ़ रही है किसी एक दिन अपनी किसी मजदूर की तरह अपनी दिन भर की दिहारी लेकर के बाजार जाईए और अपने बच्चों के लिए राशन खरी दिये तब पता चलेगा कि महंगाई कम हो रही है या नहीं हो रही है यहाँ बैठ करके बड़ी बड़ी बातें करना आसान है यह चूनर धानी धानी भूल जाते यह पुर्वा की रवानी भूल जाते जो आकर चार दिन गाओं में रहते तो सारी लंतरानी भूल जाते सभापती महोदे इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदने के नाम छुपाने वाली सरकार इन दिनों आम के ठेला लगाने वालों के नाम जानना चाहती है मुझे तो होटलों ढाबों या आम के ठेलों पर नेम प्लेट लगवानों आलों से पूछना है कि कभी फून की बोतल पर देखा है किसी का नाम लिखा हुआ मुझे पूछना है कि क्या करोना के दोरान अपनी उखरती वी सांसों के लिए आक्सीजन तलाशने वाले किसी इंसान ने आक्सीजं लाने वाले किसी इंसान से पूछा था इस पूछना है कि लावारिश लासों के लिए कोरोना में कांग देने वाले चिताओं के लिए लकडिया सजाने वाले किसी इंसान से पूछा गया था उसका नाम उसका मधभ लेकिन इन दिनों पूछा जा रहा है सभापती महोदे अब को देश के पुरधान मंत्री जी ने कभ लेना ही भूल गई यह भूल गई है अम्रित काल को यह भूल गई है मन्रेगा को यह भूल गई है मौलाना अजाद नेशनल फेलोशिप को यह भूल गई है मनीपूर को यह भूल गई है महरास्ट्रा को मुझे गर्भ है कि मैं राज्यसभा में महरास्ट्रा का प्रत्निभि इस देश को देता है उस महारास्ट्रा के लिए इस बजट में एक शुक नहीं है सभापती महोदे आखिर महारास्ट्रा से किस पास का बदला लेने पर उतरा है अब तो शायद उन्हें याद भी नहों यवत माल का वो दाभरी गाउं जहां 20 मार्च 2014 को वो किसानों के साथ चाय पर चर्चा करने गए थे और उनकी किस्मत बदलने के सपने दिखाए थे उसी यवत माल में पिछले 6 महीने में 132 किसानों ने आत्महत्या की थे सभापती महोदे महारास्ट्रा में हर महीने 209 किसान आत्महत्या कर रहे हैं राज्य सरकार द्वारा सौंबा गया आकड़ा बताता है कि एक जन्वरी से 31 माई के बीच 1046 किसानों ने आत्महत्या की है लेकिन अब सोथ इस बजट में महारास्ट्रा के किसानों के लिए कुछ भी नहीं है किसानों से चिढ़ी हुई सरकार ने बजट में किसानों के MSP की लीगल गारंटी नहीं दी लेकिन याद रखिएगा जो किसान का नहीं वो हिंदुस्तान का नहीं सभापती महोदे, मुझे अबित्मंत्री जीसे पूछना है कि वो जो कुछ साल पहले स्टोल स्मार्ट सिटी बनाने का धोल पीटा गया था सुना है उस धोल में पानी भर गया है इसलिए आपने उसका नाम बदल करके सिटीज आप ग्रोथ हप्स रख दिया है अच्छा है, नाम बदलने का खेल खेलते रहिए आपकी कई सरकारें तो इसी वज़ा से चल रही है इस सरकार को पढ़े लिखे लोगों से दिक्कत है सभापती महोदे इसलिए इस सरकार ने UGC का बजट 6-6% कम कर दिया है वाधी सरकार, सभापती महोदे मैं बित्त मंत्री जी के संग्यान दिलाना चाहता हूँ कि किशन गन्य में AMU सेंटर के पास 224 एकर जमीन है UPS सरकार ने सोनिया गांदी जी की अगुआई में 136 करोण रूपए AMU किशन गन्य सेंटर के लिए शक्षन किये थे मेरा आप से सवाल है कि इस सेंटर का बाकी पैसा आप कब रिलीस करेंगे मुझे उम्मीद है वित्त मंत्री महोदिया जब आप जरूर देंगी सीमांचल उसी बिहार में आता है जिसकी बैसाखी के सहारे आपकी सरकार चल रही है वहाँ के लोगों को एम्स की जरूरत है महानंदा और कोशी से होने वाली बाह की तबाही को रोपने के लिए बांध बनाईए सीमांचल के साथ सोतेला व्योहार बंद चरिए एकोनॉमिक कोरिडोर बनाने से किसी राज्य का विकास नहीं होगा विकास होगा स्वास्त और सिक्षा के बुनियादी मुद्दों के लिए बजट देने पर सभापती महोद है एक तरफ तो इस बजट में पी-म आवास योजना के तहट तीन करोन अत्रिक्त मकान देने की घोंशडा है और दूसरी तरफ लखनव के अकपर नगर में बारा सो असी वो मकान है जिने रीवर फ्रंक बनाने के नाम पे बुल्डोजर से जमी दोस्त कर दिया गया सभापती महोद है लोग चीखते रहे बच्चे भी लखते रहे मेरा बहुत भाउकता के साथ देश के पुर्धान मंत्री से सवाल है कि इन उजडते हुए मकानों और बेघर होते हुए घरों को देख करके आपको नीन कैसे आती है आप सो कैसे पाते है मेरा सवाल है इस देश के पुर्धान मंत्री से या तो लोगों के खरोंबे उजारना बंद करिए या फिन करोणों मकान बनाने की जूटी घोशनाएं करना बंद करिए ये बजट जूट का पुलिंदा है ये बजट आपके पिछले साल के बजट का कट कॉपी पेस्ट है ये बज़ट हमारे चुनावी घोशना पत्र की नकल करने की एक बेइमान कोशिश है लेकिन कहावत है ना कि नकल के लिए अकल चाहिए मेरे हाथ में एक तरफ न्याए पत्र है जो हमारा है और दूसरी तरफ अन्याए पत्र है जो आपका है इस सरकार को आलोचना सुनने की आदत नहीं है सबापती महोदे जब आप इनसे सवाल पूछिए तो यह करता है कि आप बताईए 70 साल में आपने क्या किया है मैं इस सदल मैं कहना चाहता हूँ सबापती महोदे कि हमसे 70 साल का हिसाब मांगने वालो जो सरकार अपना चलाया हुए 2000 का नोट 7 साल नहीं चला सकी वो हमसे 70 साल का हिसाब मांगती है सबापती महोदे मैं अंत में आप से यह कहना चाहता हूँ यह बजट बैसाखी पर सिकेवी सरकार कर्सी बचाओं बजट है इस बजट में राज्जों के साथ, किसानों के साथ, मोजवानों के साथ, महिलाओं के साथ देश के मिडिल क्लास के साथ अन्याय किया गया है और इस अन्याय का खामियाजा आपको महरास्टा, हर्याना और जहार्थन के चुनाओं में उगतना पड़ेगा सबापती महोद है इस सरकार ने नोट बंदी लगा कर देश की आम जनता की पूरी चीन लिए पर सिंटक्स लगा करके छोटो ब्यापारियों के कारोबार चीन लिए पेपर लीग करवा करके युवाओं की आँखों से नौकरी के सपने चीन लिए अगनी बीर लाकर देश के जमानों की उमीदें चीन लिए बुल्डोजर लगा कर लोगों के आशियाने चीन लिए महंगाई लाकर देश की जनता की थाली से निवाले चीन लिए और नारा लगाया कि हम तो सेवक हैं 18-18 घंटे काम करते हैं इनहीं लोगों के लिए किसी ने शेर कहा है कि जो सच और जूट में दूरी है वो दूरी समझते हैं सियासी हाकिमों की हम भी मजबूरी समझते हैं वो अपना हच समझते हैं निवाला चीन लेने को कैसी को बहुत से लोग मजबूरी समझते हैं हमें पता है कि कैसी मजदूरी की जा रही है सभापती महोदे मैं यहाँ खड़ा हो करके अंत में आपसे कहना चाहता हूँ कि इस बजट में तमाम रज्जों के साथ अन्याय किया गया है इस बजट में युवाओं के साथ अन्याय किया गया है महिलाओं के साथ अन्याय किया गया है और खास तोर से महरास्ट्रा के लिए कुछ नहीं रखा गया है महरास्ट्रा बार से जूज रहा है पानी परतने से वहां 1511 लोग मारे गए है उस शहर को उस राज्य को 4000 करोन के पैकेज भी जरूरत है ताकि जो फत्रे बरबाद हुई हैं लोगों को राहत दी जा सकी लेकिन अफसोर इस बजट में महरास्ट्रा के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है मैं आफिर में ये कहना चाहता हूँ कि पिछले साथ दिन से इस बजट का बड़ा धिडोरा पीटा जा रहा है इसे महान बताया जा रहा है लेकिन कौन महान बता रहा है सक्ता पक्ष के लोग उन्हें तो बताना ही है क्योंकि मैं अवद छेत्र से आता हूँ प्रताफगर से नीरजबाई भी अवद और पूरवांचल से आते हैं वहाँ एक कहावत है कि बिटिया की तारीफ कितने की बिटिया की महतारी ने यानि कि बेटी की प्रशंसा कितने की माने तो इस बजट की तारीफ सक्ता पक्ष करे तो करेगा ही लेकिन विपक्ष के एक भी सांसत से आप पूछिए कि क्या उसके राज्य को कुछ मिला है तो वो ये कहेगा कि नहीं कुछ भी नहीं मिला है बहुत बहुत धन्यवाद सभापती महोदय धन्यवाद बजट पर अपनी राय रखेंगे दन्यवाद मिला स्री अप्तुल बहार